शेहर के कई राजनिंग दुकानों के बहर लोगों के लंबी कतारे इंडिनों दिखाई दे रही है जिसका मुख्य कारण यह है कि राशनिंग दुकानों में राशनकार धरकों को वितरन होने वाली प्रणाली के सर्वर बहुती धिमीगती से चल रहा है इसी के चलते आज युवासेना के नागपुर जिला प्रमुक शरत सरोदी के नेतरुत्व में खाध्यानना आपूरती वितरन अधिकारी भासकर तायरे को इस समस्या को हल करने ही तु ग्यापन सौपा गया है राशनकार धरकों के वितरन व्यवस्ता प्रणाली का सर्वर डाउन होने के कारण जरुरत मन लोगों के लिए सरकार द्वारा निर्धारित मापदेंडों के अनसार खाध्यान नप्राप करना बहुती मुश्किल हो रहा है सरकार दर पर 100 रुपे किलो का अनाज खरीदने में लाभारतियों को रोजाना 300 से 400 रुपे का नुकसान सैना पड़ रहा है नागरिकों को पता होना चाहिए कि इसके लिए प्रशास्वन के पास क्या उपाई या विकल्प है ताकि नागरिकों को हो रही समस्या जल से जल हल हो पाई ताइड़े साब को हमारे को अउगत कराना था वैसे जो अभी तातपूर्ती सरकार वैठी हुई है जैसे बुलते तातपूर्ती सरकार दे नाम के लिए बकाईदा जो जनता के साथ में खिलवार किया कि सव रुपे में हम दिवाली एक दिवाली आफर करके सव रुपे में हम उनको एक पैकेज देते एक छोट असा पैकेज दिया गया 100 रूपे में, उसके उपपर भी देवेंदर जी का फोटो, मुक्य मंद्री शिंदे जी का फोटो, प्रदान मंत्री जी का फोटो ये क्या है? फोटो छपाने में जितना पैसा खर्च हुआ, अगर राशन उत्ते ही पैसे का राशन उनको बड़ा के देते थे, तो मेरे हिसाब से यह ज़्यादा फाइदे सी रहता था और मैं इनको अउगत कराना चाहता हूँ कि इन्हों ने जो सव रुपे के पैकेट दिये परंतु इस दिवाली में ऐसा हुआ कि जो सुबह राशन लेने के लिए आया उसको शाम तक वो राशन नहीं मिला याने यह उन इन्होंने अपने सिस्टम में सुधारना लाना चाहिए था पहले या तो उसके लिए कोई दूसरा परिया उन्होंने यह करना था कि अगर हमारे नेटवर्क नहीं रह पाता है तो हमने जो आम जंता आती है जो नागरिकों का हक है राशन दुकानदारों के पास आते तो उन इनको राशन देना चीह ताकि सबकी दिवाली अच्छी हो इन्होंने कहा था कि हम दाल दे रहे तेल दे रहे खाने का जो भी सामगरी उसमें दे रहे परन्तु वो दिवाली में तो पहुची नहीं पाई तो घरीबों की दिवाली हुई नहीं इसी मांग के लिए आज युवासेना द्वारा खाद्यान आपूर्ती वितरन अधिकारी को ग्यापन सौपा गया इस दोरान युवासेना के कई कारिय करता बदा अधिकारी उपस्तित थे है क्योंकि राशन दुकान में वही लोग आते हैं जो गर्जू लोग होते हैं जिने उनकी आवशक्ता होती है वही लोग लाइन में लगते हैं और उन लोगों की वास्तविक्ता यह है कि वो लोग 400-500 रुपे रोजी से कोई काम पे जाता है और राशन लेते वक्त अगर व जो मुद्दा है इस पे तुरंथ हमारे को आप हमारे को लिखित में एक पत्र भी दीजिए और इसमें तुरंथ सब का आदेश दीजिए कि सबकी राशनिक दुकान में उनको उनके उपलप्त किया जाए किट अन्यता युवा से ना किया और से एक थिवरा अंदोलन किया ज जो मुद्दिए नियो जनाक पूर